नमस्कार दोस्तों, तो आज हम बात करेंगे यूएस और russia के बॉर्डर के बारे में, जिसकी अगर बात करें दूरी की तो यूएस और russia के बीच में यहाँ पर दूरी सिर्फ साढ़े तीन किलोमीटर की है, लेकिन अगर समय के अंतर की बात करें तो 21 घंटों का अंतर आ जाता है, यानी कि आपको एक तरफ दिन और एक तरफ रात दिखाई देगा। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको इस बॉर्डर के बारे में बहुत कुछ बताऊंगा, सब कुछ बताऊंगा, तो वीडियो अंत तक देखना। और अगर आपने इसका पार्ट वन नहीं देखा है, पार्ट वन है यूएस और मैक्सिको के बॉर्डर के बारे में, तो आप ऊपर आई बटन पर लिंक है, आप उस पर क्लिक करके देख सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे और आप वीडियो देखते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले हम जान लेते हैं अलास्का के बारे में। अब अलास्का के बारे में जानना इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि जब हम बात करेंगे यूएस और russia के बॉर्डर के बारे में तो यूएस की तरफ से जो स्टेट है बॉर्डर पे वो अलास्का है। अब देखो, अलास्का हमेशा से ही यूएस का एक स्टेट नहीं हुआ करता था, अलास्का पहले russia का हिस्सा हुआ करता था, लेकिन उस टाइम के एम्परर अलेक्जेंडर सेकंड ने सोचा कि हम अलास्का को मैनेज नहीं कर पाएंगे, इसलिए उन्होंने उसको बेचना चाहा। पहले ब्रिटिश ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर को बेचना चाहा, उन्होंने मना कर दिया। फिर अमेरिकन के पास आए और अमेरिका ने ये खरीद लिया। अमेरिका ने ये 1867 में खरीदा, 7.2 मिलियन डॉलर की डील हुई। देखिए, अलास्का को बेचना russia की आज भी बहुत बड़ी गलती मानी जाती है क्योंकि अलास्का एक बहुत ही स्ट्रेटेजिक लोकेशन है और दूसरी बात बहुत सस्ता बेचा गया था उस टाइम के हिसाब से। तो खैर छोड़िए उसको, हम बात करते हैं ज्योग्राफिकल लोकेशन की। तो देखो, ये तो है United States of America USA, ऊपर कनाडा है, नीचे मैक्सिको है और इधर गल्फ ऑफ मैक्सिको, इधर यूएस का एक स्टेट हवाई, ये पैसिफिक ओशन है, ये इधर एशिया है और इधर जाओगे तो आप इधर russia आ जाएगा, ठीक है। और ये अलास्का जो पहले russia का हिस्सा हुआ करता था लेकिन आज की तारीख में यूएस का हिस्सा है। तो जो हम बात करेंगे बॉर्डर की, US RUSSIA और बॉर्डर की, तो वो कुछ इसी एरिया की बात करेंगे हम। तो हम आपको अब क्लोजली मॉनिटर करते हैं, क्लोजली ऑब्जर्व करते हैं यूएस और russia के बॉर्डर को। इस मैप के थ्रू आपको थोड़ा अच्छे से समझ में आएगा। देखिए, इधर है अलास्का यूएस का हिस्सा, इधर है russia, ठीक है, इधर ये कनाडा हो गया। और जो हम स्पेसिफिकली बात करने वाले हैं यूएस और russia के बॉर्डर के बारे में, तो वो इस एरिया के बारे में बात करने वाले हैं, डायमीड आइलैंड, ठीक है, डायमीड आइलैंड के बारे में हम बात करेंगे। आपको बता दिया कि ऑफिशियल बॉर्डर है डायमीड आइलैंड, लेकिन हम इसको थोड़ा सा और क्लोजली मॉनिटर कर लेते हैं। तो देखो, इस तरफ जो है वो है यूएस और इस तरफ है russia, बीच में है beringstrait. अब beringstrait, स्ट्रेट क्या होता है? जब भी कोई नैरो पैसेज निकलता है पानी का दो एरिया के बीच में, उसको बोलते हैं स्ट्रेट। तो ये beringstrait है। अब beringstrait के बीचों बीच जो है वो है डायमीड आइलैंड। अब हम इसी के बारे में बात करेंगे। देखो, coldwar के दौरान जब यूएसएसआर और यूएस के बीच में एक coldwar हुई, उसके दौरान beringstrait को जो है वो बना दिया ऑफिशियल बॉर्डर। देखो, ये है इधर russia, ये इधर यूएसए हो गया, ठीक है, और ये जो है पूरा, ये, ये जो पूरा है ये है beringstrait, ठीक है, और इसके बीचों बीच लोकेटेड है डायमीड आइलैंड। ये है लिटिल डायमीड आइलैंड, ये है big Diomede island. Little Diomede island जो है ये वाली, ये यूएसए का हिस्सा है, और बिग डायमीड आइलैंड जो है ये, ये russia का हिस्सा है। अब हम इन्हीं आइलैंड के बीच में बात करेंगे। ये जो है एक ऑफिशियल बॉर्डर है, ठीक है। अब हम इन्हीं आइलैंड के बारे में बात करेंगे, दोनों के बारे में। ये देखिए, ये एक सैटेलाइट इमेज है डायमीड आइलैंड की। एक तरफ बड़ा आइलैंड है डायम, बिग डायमीड ये वाला, और एक तरफ छोटा आइलैंड है स्मॉल डायमीड जो यूएसए की तरफ है।
अब हम बात करेंगे हमारे मेन क्वेश्चन के ऊपर कि 21 घंटों का डिफरेंस इन दोनों एरिया के बीच में क्यों आता है। अब देखो, आपको ये तो पता है कि इधर जो है वो russia है और इधर जो है वो यूएसए है और बीच में बॉर्डर है। अब हम बात करेंगे इस लाइन के बारे में। जो ये लाइन है ना, यह है इंटरनेशनल डेट लाइन। अब मैं आपको बहुत सिंपल शब्दों में बताता हूँ इंटरनेशनल डेट लाइन क्या है। इंटरनेशनल डेट लाइन एक ऐसी लाइन है जिसमें अगर आप एक तरफ, मतलब इस लाइन के एक तरफ जो है वो एक दिन होगा और इस लाइन के दूसरी तरफ जो है वो दूसरा दिन होगा। बहुत सिंपल शब्दों में, अगर आप वेस्ट से ईस्ट की तरफ इस लाइन को क्रॉस कर देते हो, ठीक है, अगर आप वेस्ट से ईस्ट की तरफ इस लाइन को क्रॉस कर देते हो तो आप एक दिन घटा दोगे, और अगर आप ईस्ट से वेस्ट की तरफ इस लाइन को क्रॉस कर देते हो तो आप एक दिन बढ़ा दोगे। मतलब इस लाइन के एक तरफ और दूसरी तरफ एक दिन का पूरा डिफरेंस आ जाता है। लेकिन हम यहाँ पर बात कर रहे हैं russia और यूएस की, तो russia और यूएस में अगर हम बात करें तो इसमें जो डिफरेंस आएगा वो 21 घंटों का डिफरेंस है, ठीक है, 21 घंटों का डिफरेंस आ जाता है एक आइलैंड, बिग आइलैंड में और स्मॉल आइलैंड में। मैं आपको इंपैक्ट बताता हूँ, इंपैक्ट क्या होगा। तो अब मैं बताता हूँ इसका इंपैक्ट क्या है। इसका इंपैक्ट क्या है, देखो, अगर यूएस की तरफ लिटिल डायमीड में संडे हो रहा होगा और 12 बज रहे होंगे दिन के, ठीक है, तो वहीं उसी टाइम पे russia की तरफ यानी कि बिग डायमीड की तरफ मंडे हो रहा होगा और दिन के 9 बज रहे होंगे। आप देख सकते हो क्लियर 21 घंटे का डिफरेंस आ जाता है दोनों आइलैंड के बीच में। इसीलिए आप इस तरफ अगर खड़े होकर देखोगे तो इस तरफ अगला दिन होगा, यानी कि russia जो है 21 घंटे आगे है एज कंपेयर टू यूएस के, एज कंपेयर टू यूएस, ठीक है, लिटिल डायमीड। इसीलिए इनका नाम रखा गया है, जो यूएस की तरफ का लिटिल डायमीड है इसका नाम रखा गया है येस्टरडे आइल, और जो, अ, russia की तरफ का बिग डायमीड है इसका नाम रखा गया है टुमारो आइलैंड, ठीक है। इसीलिए इसको येस्टरडे आइल और टुमारो आइलैंड बोलते हैं क्योंकि 21 घंटों का डिफरेंस आ जाता है। जान लेते हैं थोड़ा सा लिटिल डायमीड के बारे में, क्योंकि बिग डायमीड पर कोई पॉपुलेशन नहीं रहती, लेकिन लिटिल डायमीड के ऊपर करीब 115 से लेकर 120 लोग रहते हैं। यहाँ पर कोई भी telephone service, internet service, hotels, restaurant नहीं है। यहाँ पे एक तो पोस्ट ऑफिस है और एक जनरल स्टोर है। अब सर्दियों के अंदर ये पूरा का पूरा बर्फ से ढक जाता है। जब सर्दियों में ये पूरा एरिया बर्फ से ढक जाता है तो यूएस गवर्नमेंट के पास या किसी और के पास भी एक ही तरीका होता है इस आइलैंड तक पहुंचने का, वो होता है थ्रू हेलीकॉप्टर्स। तो हेलीकॉप्टर्स का यूज़ किया जाता है यहाँ पर। और यूएस के अंदर आपको हैरानी होगी जानकर कि पूरे एरिया में सिर्फ एक ही एक ऐसी जगह है जहाँ पर मेल जो है हेलीकॉप्टर से डिलीवर होते हैं, वो है डायमीड आइलैंड। जो हेलीकॉप्टर ऑपरेटर्स डायमीड आइलैंड पर सामान पहुंचाते हैं, अपनी सर्विस देते हैं, उन हेलीकॉप्टर ऑपरेटर्स को हर साल 3 लाख डॉलर यूएस गवर्नमेंट की तरफ से मिलते हैं। 3 लाख डॉलर मतलब इंडियन रुपीस में करीब 2 करोड़ 10 लाख रुपए हर साल यूएस गवर्नमेंट देती है। और इस एरिया को बचाए रखने के लिए यूएस गवर्नमेंट हर साल एक बंदे पर यहाँ के 4000 डॉलर खर्च करती है, क्योंकि वो चाहते हैं कि ये एरिया बचा रहे, वहाँ की परेशानियों को देखकर लोग वहाँ से ना निकले, इसलिए 4000 डॉलर पर आदमी वहाँ पर खर्च किए जाते हैं यूएस गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, अगर आपको ये वीडियो एजुकेशनल लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। धन्यवाद।